दोस्तों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ samsung डिवाइस या फिर अगर आप एक एंड्रॉयड डिवाइस यूज़ करते हैं तो काफ़ी बेहतरीन फीचर के बारे में जो कि आप लोगों को नहीं पता है। जैसे मैं अपने देख सकते हैं, मैं samsung का फ़ोन यूज़ करता हूँ। जैसे मैं अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या मेरे फ़ोन के अंदर बहुत ही बड़े बड़े यहाँ पे फ़ोन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। मतलब आप जो भी आप इसका लिखावट है काफ़ी बड़ा हो चुका है, काफ़ी बड़ा हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन भी आता है तो आपका जो है पूरा जो है बड़ा बड़ा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी बड़ा यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं जो कि आपको दिख रहा है। तो ये अपने फ़ोन में कैसे करेंगे, अपने फ़ॉन्ट साइज़ को कैसे बड़ा कर से करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होने वाला है, एक दो मिनट में मैं आपको बता दूंगा, तो ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, मेरे चैनल पे आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिलते रहते हैं। तो आपको सिंपली अपने फ़ोन को बड़ा साइज़ में करने के लिए आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर जाना होगा। ये मैं samsung डिवाइस के बारे में बता रहा हूँ। तो फ़ोन के सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे एक डिस्प्ले वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऊपर ही आपको डिस्प्ले वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं। तो सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है, इस पर क्लिक करके, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, इसके अंदर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे नीचे आने के बाद देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ऊपर ही फ़ॉन्ट साइज एंड स्टाइल, यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक जो है सेटिंग देखने को मिल जाता है। इसके अंदर font size and style display वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो इसके अंदर आपको सिंपली आ जाना है। इसके अंदर आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहे हैं। तो आपको सिंपली आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देख सकते हैं फ़ॉन्ट साइज, यहाँ पे आपको फ़ॉन्ट साइज़ लिख रहा है, तो सिंपली आपको ये जो है आपका बीच में नॉर्मल रहेगा यहाँ पर। तो अपने हिसाब से इसको अगर बड़ा करेंगे तो आपका फ़ॉन्ट जो है बड़ा होता चला जाएगा यहाँ पे, जो कि आपको दिख रहा है। मैं अभी करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पे बड़ा कर रहा हूँ, मेरा फ़ॉन्ट साइज़ जो है बिल्कुल बड़ा हो जा रहा है, देख सकते हैं बड़ा हो चुका। और आप चाहें तो अपने इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यहाँ पे छोटा भी कर सकते हैं। देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे छोटा हो चुका है, मतलब छोटा छोटा यहाँ पे जो भी हम अपने सेटिंग के अंदर आप देख सकते हैं अभी कितना बड़ा था, अभी कितना छोटा हो चुका है। तो अपने एज ए टैब भी यूज़ कर सकते हैं, <laughs> जैसे टैब होता है छोटा छोटा ऑप्शन होता है उसके अंदर, तो इस तरह अपन यूज कर सकते हैं। तो फ़ॉन्ट साइज़ वाला भाई कहाँ गया ऑप्शन, यहाँ पर फ़ॉन्ट एंड स्टाइल वाला ऑप्शन इसके अंदर आते हैं। अपने फ़ॉन्ट साइज़ को नॉर्मल कर लेते हैं, यहाँ पर इतना बड़ा, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है हमको, ना ही ज़्यादा छोटा करना है, ठीक है। तो सिर्फ आपको दिखाया था कि इस तरह अपने फ़ोन को बड़ा कर सकते हैं। आपका दोस्त भी बोलेगा कि भाई तुमने ऐसे कैसे किया, मेरे को भी बताओ। तो है ना यूनिक फीचर जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताया हूँ। तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।